सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ ईश्वर की असीम अनुकंपा से आप सभी स्वस्थ व सुरक्षित होंगे और साथ साथ अपनी पढ़ाई भी कर रहे होंगे। बच्चों, आज हम संस्कृत के वार्षिक पाठ्यक्रम का आरंभ करते हैं। ये पाठ कक्षा आठ के छात्रों के लिए है। द्विदशा पाठा अस्माकम उत्सव, पाठ बारह, हमारे उत्सव। बच्चों, मेरा आप सबसे अनुरोध है कि जब मैं इस पाठ को पढ़ाती हूँ तो आप सभी अपनी संस्कृत की उत्तर, संस्कृत की पुस्तिका लेके बैठें ताकि आपको इस पाठ को समझने में आसानी हो। तो आइए बच्चों, अब इसका पाठ, इस पाठ का आरंभ करते हैं। अस्माका भारत पर्णव मुक्तस्व चा देशस्ति। हमारा भारत पर्वों और उत्सवों का देश है। अत्र प्रतिवर्ष बहवा उत्सवा। यहाँ हर वर्ष कई उत्सव उत्साह के साथ मनाए जाते हैं। अत्र प्रतिवर्ष बहवा उत्सवा सहोत्सवम आयोजयन्ति। यहाँ प्रतिवर्ष जो हैं कई एक उत्सव जो हैं वो बहुत ही उत्साह के साथ मनाए जाते हैं। बच्चों, इस पाठ में उत्सव यानी जो भी हमारे त्योहार आते हैं उनके विषय में बताया गया है कि हमारा जो देश है, हमारा भारत देश है, वो पर्वों का या त्योहारों का देश है और यहाँ पे हर एक व्यक्ति जो है बहुत ही हर्ष उल्लास से हर पर्वों को, प्रति एक त्योहारों को खुशी के साथ मनाता है। तो आइए बच्चों, अब आगे का अध्ययन करते हैं। दीपावली प्रकाश प्रकाशस्य महोत्सव अस्ति। दीपावली प्रकाश का त्योहार है। असो महोत्सव कार्तिकम्यः अमावस्या संघटते। ये त्योहार कार्तिक के अमावस्या को पड़ता है। अमुष्मिन् दिने भगवान रामचंद्र चतुर्दशविमतिः स्वीकार्य वनवास्य परिसमापस्य रावण वधनानन्तरम् अयोध्या प्रत्यागच्छत्। इस दिन भगवान रामचंद्र चौदह वर्ष की अवधि के वनवास को समाप्त करके रावण के वध के बाद अयोध्या लौटे थे। तथा प्रभृति अयम उत्सवा प्रचलति। इसके बाद से यह उत्सव प्रचलित हुआ। अम्युषम महोत्सवे रात्रो महालक्ष्माया पूजन भवति। इस महोत्सव में रात्रि को महालक्ष्मी की पूजा होती है। तावय सर्वे धन दान्यति यदा महे।
उसमें हम सभी धन धान्य इत्यादि मांगते हैं। सर्वे जना स्वकी स्वकीयाय गृहं दीपमालाया सज्जन्ति सायं वै वीथिवर्षपणेः मार्गेषु गृहे च सर्वत्र दीपकानां प्रकाशाय पश्यामः। सभी लोग अपने घरों को दीपमालाओं से सजाते हैं। शाम को हम गलियों, बाजारों, मार्गों और घरों में सभी जगह दीपकों का प्रकाश देखते हैं। अहो कियचत चका चकचिकस्य प्रतिभवन विद्युत दीपवनाम। वह कितनी चमचमाहट, हर घर में विद्युत का प्रकाश। उत्सवेषु दीपावली प्रमुखा उत्सव वर्तते। उत्सवों में दीपावली प्रमुख त्योहार है। अस्माक देशे अन्य प्लुत्सवाः सन्ति। हमारे देश में दूसरे भी त्योहार हैं। रक्षाबंधनम, विजयादशमी, होलिका उत्सव इत्यादि। रक्षाबंधन, विजयदशमी, होलिका उत्सव आदि। बच्चों, अध्याय के इस भाग में सबसे पहले दीपावली त्योहार के विषय में बताया गया है कि दीपावली जो है एक प्रकाश का त्योहार है और ये कार्तिक की अमावस्या को पड़ता है। इस दिन रामचंद्र जी जो है चौदह वर्ष के वनवास के बाद रावण का वध करके अयोध्या वापस आए थे। उसी की खुशी में अयोध्या वासियों ने अपनी अयोध्या को दीप, दीपकों से सजाया था और उनका स्वागत किया था। माना जाता है तब से ही ये त्योहार प्रचलित है। इस त्योहार में रात्रि के समय महालक्ष्मी की पूजा अर्चना होती है और लोग जो है धन संपत्ति जो है लक्ष्मी जी से मांगते हैं। सभी लोगों के घर में लोग जो हैं दीपमालाओं को जलाते हैं। चारों ओर रोशनी ही रोशनी, प्रकाश ही प्रकाश दिखाई देता है। दीपावली जो है सभी त्योहारों में प्रमुख त्योहार माना जाता है, परंतु इस त्योहार के साथ साथ हमारे देश में अन्य भी त्योहार मनाए जाते हैं, जैसे कि रक्षाबंधन, विजयदशमी, होलिका उत्सव आदि। तो आइए बच्चों, अब आगे का अध्ययन करते हैं। कार्तिक मासस्य पूर्णिमायाः गुरु नानक देवस्य जयंती भवति। कार्तिक महीने की पूर्णिमा को गुरु नानक देव का जन्मोत्सव होता है। अस्यामेव तिथ्यो गुरु नानक देवस्य जन्म अभवत्। इस तिथि को गुरु नानक देव का जन्म हुआ था। सिख धर्मावलंबिनी जना अस्मिन् दिने विशेष रूपेण उत्सवाना आयोजयन्ति। सिख धर्म के अनुयायी लोग इस दिन विशेष रूप से उत्सव मनाते हैं। ते सह तेषाम इष्टमित्राणि पर्व मान्यति।
इनके साथ उनके इष्ट मित्र भी त्योहार मनाते हैं। ते गुरुद्वारा परिवार जनानेन नयन्ति। गुरुद्वारा पर परिवार के सदस्यों को ले जाते हैं। तत्र शिरा नम्यन्ति ते गुरु ग्रंथ साहिबेन इति नामधेय स्वीकार्ण धर्म ग्रंथा श्रवन्ति मित्रे सह सल्पन्ति आनंद च लभ्यते। वहाँ सर को झुका कर के वे गुरु ग्रंथ साहब नामक अपने धर्म ग्रंथ को सुनते हैं, मित्रों के साथ बातचीत करते और आनंद का लाभ लेते हैं। अमिष्मुन पर्वाणि सिख महानुभाने सर्वभ्यम सभागत्य जनेभे स्वयाद प्रसाद रूपेण वित्यति। इस पर्व पर सिख लोग सभी अतिथि लोगों को हलवा प्रसाद के रूप में वितरित करते हैं। भजन कीर्तनादि कार्यक्रमेण सह ते शोभा यात्राम अप्यायोजयन्ति। भजन कीर्तन कार्यक्रम के साथ वे शोभा यात्रा निकालते हैं। बच्चों, पाठ के इस भाग में गुरु नानक जी के जन्मोत्सव के विषय में बताया गया है कि सिख धर्म के अनुयायी जो हैं गुरु नानक देव के जन्म को जो है बहुत ही हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। वो अपने परिवार के साथ गुरुद्वारे जाते हैं, वहाँ पे गुरु ग्रंथ साहब नाम के अपने धार्मिक ग्रंथ को सुनते हैं, अपने मित्रों के साथ बातचीत करते हैं और एक दूसरे के साथ मिलते जुलते हैं। और सभी सिख लोग जो है अपने अतिथि लोगों को या अपने मेहमानों को जो है हलवे को प्रसाद के रूप में खिलाते हैं और साथ साथ भजन कीर्तन के साथ शोभा यात्रा भी निकालते हैं। तो आइए बच्चों, अब आगे का अध्ययन करते हैं। ईसाई जनना रमणिका पर्व क्रिसमस नामकम अस्ति। ईसाई लोगों का सुंदर त्योहार क्रिसमस नाम का है। अद पर्व दिसंबर मासस्य पंचविंशतमे दिनांके भवति। यह पर्व दिसंबर महीने के 25वीं तारीख को होता है। अमुष्मिन् दिवसे परम करुणाकः ईसा मसीह स्वजन्मानि भुव भुवमलंकृत कृतवान्। इस दिन अत्यधिक करुणा से युक्त ईसा मसीह अपने जन्म के द्वारा संसार को अलंकृत किए थे।
जना गिरजाघर नामधेषु क्रिस्टोपसाधना मंदिरे प्रार्थना कुर्वन्ति, ईश कृपा च लाभन्ति। लोग गिरजाघर नामक ईसा मसीह के पूजन मंदिरों में प्रार्थना करते हैं और ईश्वर की कृपा प्राप्त करते हैं। गृहे गृहे क्रिसमस वृक्षस्य निर्माणपि भवति। घर घर में क्रिसमस वृक्ष का निर्माण भी होता है। सांता क्लॉज शिशुभ्यः उपहारान् प्रयच्छति। सेंटा क्लॉज बच्चों को उपहार प्रदान करते हैं। निशीथे असौ महोत्सव पराकाष्ठाम् आरोहति। मध्यरात्रि में यह महोत्सव चरम पर होता है। बच्चों, पाठ के इस भाग में ईसा मसीह के जन्म उत्सव के विषय में बताया गया है कि ईसाई धर्म के लोग जो हैं वो क्रिसमस नामक त्योहार को बड़ी ही खुशी और हर्षो हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। यहाँ पर लोग जो हैं गिरजाघर में प्रार्थना के लिए जाते हैं। प्रत्येक घर में क्रिसमस वृक्ष अर्थात क्रिसमस ट्री सजाया जाता है। सेंटा क्लॉज बने व्यक्ति जो हैं वो बच्चों को उपहार बांटते हैं और मध्य रात्रि में, मिडनाइट में ये त्योहार जो है बहुत अधिक खुशी हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। तो आइए बच्चों, अब आगे का अध्ययन करते हैं। मुस्लिम समाजस्य ईद उल फितर नामधेय मुख्य पर्व अस्ति। मुस्लिम समाज का ईद उल फितर प्रमुख त्योहार है। अमुयजुनस्य रमजान मासस्य समाप्तो भवति। रमज़ान महीने की समाप्ति पर इसको मनाते हैं। रमज़ान रमज़ान मासे मुस्लिम जना एकमा मासु पवसन्ति। रमज़ान महीने में मुस्लिम लोग एक महीने उपवास करते हैं। केवल सायामान एव मिलवत्व खादन्ति, मात्र शाम को ही मिलकर खाते हैं। संबंधी जना मित्राणि च गृह गच्छन्ति, परस्पर वधापरन्ति, सुपरिचितेभ्यः मिष्ठान्नादि वितरति, मनोहारण भवनी वस्त्राणि च धारन्ति। रिश्तेदारों और मित्रों के घर जाते हैं, परस्पर बधाई देते हैं, परिचितों को मिठाई आदि वितरित करते हैं, मनोहर और नए कपड़ों को धारण करते हैं।
ईद उत्सवे ते स्वमित्राणि संबंधानि च परस्पर आलिंगन कुर्वन्ति। ईद के उत्सव में वे अपने मित्रों और रिश्तेदारों से आपस में गले मिलते हैं। पाठ के इस भाग में मुस्लिम समाज के त्योहार के विषय में बताया गया है, जो कि ईद उल फितर है, जो कि रमज़ान महीने में बहुत ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। रमज़ान महीने की जब समाप्ति होती है, तब इस त्यौहार को मुस्लिम समाज के लोग मनाते हैं। कहा जाता है कि रमज़ान महीने में मुस्लिम लोग जो हैं वो एक महीने का उपवास करते हैं। केवल शाम के समय वो अपने परिवार के साथ मिलकर एक समय का भोजन करते हैं। और इस त्यौहार पर वो सभी अपने रिश्तेदार और मित्रों से गले मिलते हैं, सबको बधाइयाँ देते हैं और मिठाई आदि बांटते हैं। तो बच्चों, इस पाठ में भारत देश के विभिन्न त्योहारों के विषय में बताया गया है। आइए बच्चों, अब समझ लेते हैं कि कौन सा कार्य आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में करना है और कौन सा कार्य आपको अपनी पुस्तिका में करना है। यहाँ पे कुछ शब्दार्थ हैं जो मैंने आपको दिए हैं, जिसे आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है। अभ्यास एक, पाठ के अनुसार एक शब्द में उत्तर लिखिए। यह आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में करना है। का दीपावली कस्य महोत्सव अस्ति? दीपावली किसका त्योहार है? प्रका, प्रकाशस्य यानी रोशनी का त्योहार है। दीपावली पर्वाणि रात्रों की भवंती। दीपावली में रात, दीपावली त्योहार में रात में क्या होता है? महालक्ष्मी पूजन, महालक्ष्मी जी की पूजा की जाती है। सिख महानुभावना प्रसाद रूपेण की वितरती। सिख धर्म के जो लोग हैं वो प्रसाद के रूप में क्या बांटते हैं? सयावम यानी कि वो हलवे को प्रसाद के रूप में बांटते हैं। घा सांता क्लॉज शिशुभस्य की पृच्छति। सांता क्लॉज बच्चों को क्या देते हैं? उपहारान, उपहार देते हैं। मुस्लिम जनाना कदा एकस्यमुपवसति। मुस्लिम जन एक महीने के लिए उपवास किस किस समय करते हैं? रमजान मासे, रमजान के महीने में करते हैं। अधोलिखिताना परस्पर मेल कुरुत। निम्नलिखित का परस्पर मेल कीजिए। यहाँ पे कुछ त्योहार दिए हैं और उसके समय दिए हैं, उनको आपको मिलान करना है। दीपावली कार्तिक मासस्य अमावस्या, भगवान रामचंद्र अयोध्या प्रगच्छत, गुरु नानक देवस्य जयंती दिसंबर कार्तिक मासस्य पूर्णिमा, क्रिसमस पर्व दिसंबरस्य पंचविंशतिमेव, सिख धर्मावलंबी गुरु गुरुद्वारा नायाम, गिरजाघर क्रिस्टोपासा नाम मंदिरम, रमजान मासस्य समाप्तो ईद उल फितर पर्व। पाठ के अनुसार उत्तर लिखिए। ये आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में करना है।
पाठ अनुसार रिक्त स्थान पूर्यति। पाठ के अनुसार रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। जो प्रश्न उत्तर हैं, वो आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में करना है। का भगवान रामचंद्र अधो अयोध्या कदा प्रत्यागच्छ। चतुर्दशाविमन्ति स्वीकः वनवासे परस्पर राम रावणावधनम अयोध्या प्रगच्छत। भगवान रामचंद्र अयोध्या कब गए थे? चौदह वर्ष का वनवास काट कर और रावण का वध कर कर वो अपने अयोध्या को वापस गए थे। गुरु नानक देवस्य जयंती कदा भवती? गुरु नानक देव की जयंती कब होती है? कार्तिक मास में पूर्णिमा गुरु नानक देवस्य जयंती भवती। कार्तिक मास की पूर्णिमा को गुरु नानक जयंती मनाई जाती है। सिख महानुभावा संता भगते जनेभेव की वितरती। सिख धर्म के जो अनुयायी हैं वो इस समय इस त्योहार पे क्या लोगों को बांटते हैं? सिख धर्मस महामना समाभगत्य जनभेव सयावाम वितरती। सिख धर्म के जो लो, लोग हैं वो इस त्योहार पे लोगों को हलवे हलवे को प्रसाद के रूप में वितरित करते हैं। क्रिसमस वृक्ष से निर्माण कदा भवती? क्रिसमस वृक्ष का निर्माण कब किया जाता है? दिसंबर मास से पंचविंशति दिनांके भवती। दिसंबर की 25 तारीख को इसका निर्माण किया जाता है। ईद उत्सव जना परस्पर की कुर्वन्ति? ईद उत्सव में लोग मिलकर क्या करते हैं? ईद उत्सव में जना स्वमित्राणि संबंधानि च परस्पर आलिंगन कुर्वन्ति। ईद उत्सव में सभी, वह अपने सभी मित्रों से मिलते हैं, परस्पर गले मिलते हैं। रिक्त स्थान का में है पर्वाणुमुत्सवानः, ख प्रकाशस्य, गा क्रिसमस नामनः, घा ईसा मसीहा, ड़ा उपहा उपहारानान। निम्नलिखित उदाहरण के अनुसार रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ पे आपको संधि विच्छेद किए हुए शब्द दिए जा रहे हैं जिनको आपको संधि करके लिखना है। सा उत्सवम सहोत्सवम, अन्यपि अन्यापि, अस्यामेव अन्यासमेव, धर्म अविलंबनः धर्मावलंबनः, भवनाम अकृतवः भुवकृतमः। बच्चों, इस पाठ से संबंधित अब मैं कुछ कार्य आपको दे रही हूँ जिसे आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में करना है और कुछ कार्य आपको अपनी पुस्तिका में करना है। धन्यवाद।